हेलो फ्रेंड्स, मैं Harmeet Thapar hashtag Indiadreams channel में आप सब लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं बाजार जैसी बच्चों की फेवरेट पोटैटो स्माइली की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं इस मज़ेदार टेस्टी रेसिपी को बनाना।
पोटैटो स्माइली बनाने के लिए हमने लिए दो घंटे पहले उबाल कर रखे हुए आलू। अच्छे से ठंडे हो गए हैं, अब इनको कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस ही करेंगे इनको ताकि इनमें लम्स नहीं पड़ेंगे। सारे आलू कद्दूकस कर लिए, अब इनमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच लाल या काली मिर्च डाल देंगे, आधा चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे, आधी कटोरी के करीब ब्रेड क्रम्स डाल देंगे, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। और अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और डो बना लेंगे। कॉर्नफ्लोर कम या ज़्यादा डल सकता है, ये आलूओं के मॉइस्चर पर डिपेंड है। एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और डाल दिया है इसमें। फिर से मिक्स करेंगे और अब फिर से डो तैयार कर लेंगे। ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए दो तीन ब्रेड ले लें और छोटे छोटे टुकड़े करके उनके ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लें। डो अब तैयार है, इसको अब ढककर फ्रिज में रख देंगे कम से कम आधा घंटा। आधे घंटे से ज़्यादा हो गया, अब निकाल लेते हैं डो को। डो अब रेडी है, तैयार है। अब प्लेटफॉर्म पर थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डालेंगे और डो को बेल लेंगे। डो को पतला नहीं बेलना है, इसको थिक ही रखना है हमने। और अगर ज़रूरत पड़ती जाए, अगर चिपक रहा है डो बेलन में, तो थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर लगाते रहें। अब एक छोटी सी डब्बी का ढक्कन लेंगे और उसमें भी कॉर्नफ्लोर लगा देंगे और छोटे छोटे पीसेस निकाल लेंगे। हमें थोड़े मोटे पीसेस ही निकालने हैं, नहीं तो फिर ठीक नहीं बनेंगे हमारे स्माइली। और अब ये बचे हुए डो को दोबारा से सेट कर लेंगे, बेलकर फिर इसके पीसेस निकाल लेंगे। ये देखिए, इतना थिक होना चाहिए पीस। अब एक छोटी सी गोल स्टिक लेंगे और उसमें कॉर्नफ्लोर लगा देंगे और आइस बना लेंगे। आइस थोड़ी बड़ी बड़ी ही बनाएं क्योंकि तलते समय फिर ये थोड़ी श्रिंक हो जाएंगी।
अब स्माइल बनाने के लिए चम्मच में भी कॉर्नफ्लोर लगा लेंगे। चम्मच को पहले आगे करके और फिर थोड़ा थोड़ा साइडों में घुमाकर स्माइल बना लेंगे। अब थोड़ा सा नीचे से खींच लेंगे हल्का सा, और इस तरह ये एक स्माइली अब तैयार हो गया है। सारे स्माइली बनाकर आधा घंटा फ्रिज में रख देंगे इनको। आधा घंटा हो चुका है, तेल रख दिया था हमने गरम करने, और ये देखिए पीस डाल के देख लिया है, तेल अच्छे से गरम हो चुका है। अब इसमें एक एक करके स्माइली डाल देंगे, जितने आराम से आए उतने ही डालेंगे। सारे स्माइली डाल दिए हमने और फ्लेम को अभी मीडियम टू हाई रखा है। एक मिनट तक ऐसे ही हम फ्राई करेंगे या जब तक स्माइली सारे ऊपर नहीं आ जाते अपने आप से। अब सारे स्माइली ऊपर आ गए हैं और अब फ्लेम को कम कर देंगे, लो टू मीडियम कर देंगे या मीडियम पर कर देंगे। आपके ये पैन के तले पर डिपेंड है, मोटा है या पतला है। अब नीचे गोल्डन कलर आ गया है इनमें, अब हम इनको पलट देते हैं। अब ऐसे ही दूसरी साइड गोल्डन कलर आने तक इनको ऐसे ही फ्राई करेंगे। दोनों तरफ से अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, बस इनको हम ऐसे ही उलटते पलटते हुए फ्राई करते रहेंगे। और ये देखिए अच्छे से ये फ्राई हो गई हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं।
और ये टेस्टी डिलीशियस स्नैक बच्चों की फेवरेट स्माइली रेसिपी बनके तैयार है और हमने इसको सर्व भी कर दिया है। Thanks for watching, God bless you all. Please like, share, comment and subscribe. Bye, have a great day. सुखी रहें, स्वस्थ रहें, खुश रहें।